नमस्कार निशामदुरिका.com में आपका स्वागत है सर्दियां आ गई है और मार्केट में बाजरे का आटा भी मिलने लगा है बाजरे से बनी तिल टिक्की बहुत स्वाधिस लगती है इसमें बाजरे का आटा तिल गुड यह सारी चीजें गरम है जो हमारे सरीर को जो की आवश्यक्ता होगी बाजरे का आटा एक कप तिल दो टेबल स्पून गुड 40 ग्राम या एक चौथाई कप से थोड़ा कम तिल टिक्की तलने के लिए तो टिक्की बनाना शूर करें सबसे पहले हम बाजरे के आटे को गुथेंगे किसी थाली में डाल लेंगे आटे क इसमें गैस ओन कर देंगे गुड़ पिखलने तक इसको गरब करेंगे गुड़ खुल गया और अब हम गैस बंद कर देंगे गुड़ का जो हमने सीरप बनाया है उसे निकाल लेंगे अगर गुड़ में कुछ आपको दिखाई दे कि कभी-कभी तिन के पगयरा आ चाते हैं तो हम उसे चलने से चाल सकते हैं यह तिल आटे में मिला लेंगे और दो छोटे चमच तेल डालेंगे मिक्स करेंगे और अब यह गुड़ का सीरप डालते हुए आटे को गून देंगे यह बिल्कुल जैसे पराठे बनाते हैं उस तरह का आटा गूत के तयार कर लेंगे यह आटा हमने गूत के तयार कर लिया और आटे को हम 10 मिनिट के लिए थोड़ा धक्के रख देंगे ताकि आटा फूल करके सेट हो जाए 10 मिनिट हो गया हमारा अब हम ठिक्की बनाना शुरू करेंगे तो तेल गरम कर लेते हैं खड़ाई में और आटे को थोड़ा मसल मसल करके चिकना करते हैं तो थोड़ा सा ये गुड़का ही पानी है इबाज़रा के आटे को इस तरीके से ही मसला जाता है एच इच करके ये आटा हमने नरम कर लिया और तेल गरम हो जाए थोड़ा सा आटा लेंगे और हाथ पर थोड़ा पानी लगा लेंगे और इसको दोनों हतेलियों के सहारी से बढ़ा लेंगे यह इस तरीके से बढ़ाया डाल देंगे तेल बहुत जादे गरम नहीं होना चाहिए बसे सिखनी चाहिए एकदम धुआ इस्मोकिंग तेल नहीं होना चाहिए यह जब सिख जाएंगे एक तरफ से तब इन्हें हम पलट देंगे इन्हें धीमी आगपरी सेखेंगे मीडियम फ्लेंपर यह जैसे ब्राउन होती जाएंगी हम इन्हें निकाल देंगे बाजरी की टिक्की को हम धीमी और मीडियम गैस पर ही कुरकुरी और ब्राउन होने तक तलेंगे तेज आग बिलकुल ने करेंगे इसके लिए बाज़्य की टिक्की बनाते समय हमें थोड़ी सी साथ़ानी की जुरूत है एक तो गुड का धिहान रखें कि एक जादा ना हो जाए के मोड़ जादा हो जाएगा तो बाजरी की की टिककि सेगत से तेल में भीकर सकती हैं या फिर आठे को अच्छे से ना फोना मसले से मसल के आठे को बहुत ब्हुत करना होता हुथinda में अगर मोलाइम ना किया जाए तो बड़ाते ही इसमकर तूट जाएगी तो थोड़ी सी साप्धानी और ध्यान रखा जाए तो बाजरी की भ Jewish यहां आसानी से बनाई जा सकती है बादरे की टिक्की तयार है बादरे की टिक्की को ठंडा होने के बाद एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लीजे और 15 दिन तक आप इसे खा दे रहे हैं आप बादरे की टिक्की बनाईए और अपने अनुभव निशामदलिका.com पर शेयर कीजि